स्वागत है दोस्तों आपका confusion 9.2.11 में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार पुलीस अवर सेवा आयोक के द्वारा हाल ही में ली गई बिहार पुलीस सब इंस्पेक्टर सर्जेंट और एसिस्टेंट जेल सुप्रिटेंडेंट का एक्जाम जो की पीटी का एक्जाम 22 दिसंबर 2019 को बिहार के विविन पईच्छा केंद्रों में हुई कहीं कहीं सांति पुन्धंग से हुई और कहीं कहीं सेंटर पे हंगामा हुआ और कहीं कहीं सेंटर पे छात्रों ने एक्जाम देने से मना कर दिया तो नवादा का कुछ सेंटर था और कुछ और सेंटर था और इन दौरान बहुत सारा आरोप लगाया गया आयोग के दौरा की सही से एक्जाम कंड़क्ट नहीं करवाया गया और कोशन पेपर वाइरल हो चुका था तो इस संबंद में बहुत सारा दिखते थे जिसके कारण मुझे ये कट अफ बनाने में थाट टाइम लग गया क्योंकि चीजे साफ नहीं थी और आज के समय जब मैं ये कट अफ अपलोड कर रहा हूं आप लोग के लिए तो कुछ हद तक चीजे साफ हो गई हैं पहला ये कि एक्जाम अब कैंसिल नहीं होगा दोस्तो और दूसरी ये कि जिस सेंटर पे छात्रों ने एक्जाम देने से मना कर दिया था उनके बारे में फिलहाल आयोग ने कुछ भी कहने से इनकार कर दिया है और अभी जांस परकेरिया चल रही है कि क्या उस सेंटर पे जो छात्रों आरोप लगाये थे कि एक्जाम का पेपर जो था वो एक्जाम सुरू होने से एक गंटा पहले वाटसाप पे वाइरल हो चुका था तो ये फिलाल अभी कनफर्म नहीं हो पाया है या फिर मेरे भी संग्यान में ऐसा कुछ नया अपडेट नहीं आया और जो एंसर की और जो कोशन पेपर हुआ था वो एक्जाम डूरेट जब एक्जाम सुरू हो गया था उस दोरान है यानि कि एक्जाम सुरू होने के बाद का ही मैंने वाटसाप पे सारा कुछ एंसर की और कोशन पेपर देखा था तो इस हिसाब से भी ये कहा नहीं जा सकता है कि पहले लीक हो गया था एक्जाम से पहले और आयोग ने भी कंफर्म कर दिया कि अब एक्जाम कैंसिल नहीं होगा और जन्वरी में जन्वरी लाश्ट में PT का एक्जाम 100% कंफर्म है कि PT का रिजल्ट आपका निकल जाएगा जन्वरी के अंद तक और इसका मेंस का एक्जाम हो जाएगा 15-20 दिन आपको टाइम देगा मेंस के लिए तो बहुत जल्द करवाएगा क्योंकि 2020 में बिहार चुनाव आने वाला है तो सरकार चाहेगी कि जल्दी CA वेकैंसी कम्प्लीट करवा दे तो ये बात करने से पहले कुछ नए चातर अगर जो पहले वार चातर इसका आप वीडियो देख रहे होंगे तो उन्हें प्रिवियस येर का मैं कटफ एक वार देखा देना चाहता हूँ और जो प्रिवियस येर का एक्जाम जो दिये होंगे उन्हें तो कटफ पता ही होगा लेकिन नए चातर जो है वो प्रिवियस येर का पहले कटफ देख ले उसके बाद ये जो मैं कटफ रहेगा ये कटफ मैं बताऊंगा तो उन्हें ज्यादा भरोसा होगा कि हाँ यही cut-off नहीं तो वो confusion में ही रहेंगे कोई बोलेंगे सर बहुत कम cut-off आपने बता रहा है कुछ लोग बोलेंगे कि बहुत ज्यादा तो सबसे पहले एक previous year का मैं cut-off दिखा देता हूँ जो 2017-18 में जो हुआ था 1717 पदो के लिए और यहां पर आप टोटल सीट है 2400 और कहा गया है कि यहां 20 गुना मैंस के लिए कॉल करेंगे तो लगभग हम लेके चल रहे हैं कि 50,000 लोग को कॉल किया जाएगा मैंस के लिए 50 से 49,000 तक लोगों को कॉल किया जाएगा मैंस के लिए इसी के हिसाब से कटफ रहेगा सीट जितना ज्यादा रहता है 2400 सीट है कटफ भी उसी के कॉर्डिंग रहेगा अब देखिए जब 2017-18 में जब 1717 पद के लिए नोटिफिकेशन निकाली गई थी तो वहां का जो पीटी का कटफ गया था वो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ इसके बाद जो मैं यह कटफ बनाया हूँ हर एक कटेगरी में EBC, BC, SC, EWS हर कटेगरी का यहाँ पे दिया गया है तो पहले मैं प्रिविएस येर आप लोग को दिखा देता हूँ उसके बाद फिर मैं इस कटफ के साथ हूँगा चलिए, प्रिविएस येर का मैंने कटफ खोल लिया है वहाँ पे बिग्यापन संक्याता 0.1.2017 और यहाँ पे टोटल 1717 पदों के लिए बेकैंसी निकाली गई थी तब देखिए, यहाँ पे हम केवल पीटी के कटफ का बात करेंगे प्रिविएस येर का तो जेनरल कटेगरी में मेल का 109 गया था, फीमेल का 63.6 नमबर उसी तरह बीसी कटेगरी में आई है, तो मेल का गया था 103, समनो 6 और फीमेल का गया था 60 नमबर EWS का ये मेल का गया था 97.6 यानि कि देख लिजे अगर ये सारा कुछ आउट ओफ 200 में है, 200 का टोटल मार्च था 200 में, मेल में 109, फीमेल में 63.6 ये जेनरल केटेगरी का, बीसी में 103.6 गया था, आउट ओफ 200 का यहाँ बात कर रहा है तो यहाँ देखें, EBC देखें, यानि कि 50% से भी कम गया था EBC का, BC का आपका 51% के आसपास गया था तो कट ओफ पिछले बार बहुत कम गया था, 1770 पत था, इस बार भी क्या जाएगा वो में कट ओफ आपको आगे बताने वाला हूँ इस वीडियो में अगर आप इस चैनल पर नए है, तो किरपय करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि कोई भी नए अपडेट आए तो उसका वीडियो में अगर अपने चैनल पर अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मॉइल में पहुंच सके तो EBC का देखिए, मेल का था 97.6 और फीमेल का गया था 60 नमबर, 60 यानि की दो सो में 60 नमबर कटफ गया था उसी तरह ST का बात करें यानि realized तो मेल का गया था 88 नंबर आउट ऑफ 200 फिमेल के गया था 69 नंबर आउट अफ 200 उसी तरह अगर ht का बात करें तो मेल का गया था वह उ desarrollo 101 ko नई Fact means 10101 नंबर आउट ऑफ 200 उसी तरह मेल का विए 60 नंबर यहां पे women of backward class 3% का reservation कोटा जो था वो यहां से field नहीं किया गया था और warts of freedom fighters के था 60.4 number यहां पे male और female का categorized नहीं किया गया था तो यह आपका previous year का cut लेकिन यहां पे एक चीज़ और देख लिए female के लिए 35% जो reservation दिया गया है उसके बाद जो female का हर एक category में देख लिए cut off एकदम minimum गया है 60% sorry 60 marks out of 200 यानि कि अगर आप 30 question भी सही कर दे रहे हैं out of 100 में तो आपका selection यहां female category में हो जा रहे है यानि female में बहुत यहां पे फैदा मिला था exam qualify करने में female को तो आगे भी इन्हें फैदा होगा next exam में तो चलिए आप previous year cut off देख लिए अब जो cut off जाने वाला है जो by December को exam हुआ था उसके बारे में अब चर्चा कर लेते हैं आपको अंदाजा लग गया होगा कि कितना परसेंट यह cut off गया है कितना परसेंट नहीं कितना marks out of 200 में चलिए आप जो हम cut off का बात करेंगे वो advertisement number 01 अपलिक 2019 जो कि by December 2019 को exam हुआ है PT का for the post of police inspector, sergeant और assistant, jail superintendent का exam हुआ था तो उसका cut off के बारे में हम बात करने जा रहे हैं, तो सबसे पहले यह general category, general category में male और female का कितना cut off जाने वाला है तो यहां पर देख लीजे general का male का cut off जाएगा 112 number और female का cut off जाएगा, वो 66 number केवल जाएगा उसी तरह आईए BC category में यानि कि backward class में आईए तो backward class में male का आपका 105 number जाएगा, और female का जो है, वो 64 number यह भी देख लीजे, out of 200 का हम बात कर रहे हैं, क्योंकि 100 cushion था 200 marks का, तो 200 marks में BC category का जो male category है, वो 105 number और female का है, जो 64 number cut off जाएगा और इस वीडियो के आंत में हम आपको बताएंगे, कि यह marks कैसे निकाला जाता है, negative marking जानते थे कि एक question गलत होगा, तो 0.20 आपको marks जो है, वो right वाले में से काट लिया जाएगा, और अगर सही होगा तो आपको 2 marks दे दिया जाएगा चलिए अब EBC केटेगरी में आईए, EBC और BC का ज्यादा फर्क्ट नहीं रहता है EBC केटेगरी यानि कि extremely backward class में आपका male का 100 number जाएगा यानि कि 50% और female का 63 number जाएगा out of 200 अब आईए, SC का यह यानि कि schedule cost का यह male का जाएगा 90 number और female का जाएगा 62 number यानि कि 62 number यह total है out of 200 में चलिए अब अगला next category है मेरा ST यानि कि schedule tribe schedule tribe में देखे यह male का जो आपका cutoff जा रहा है वह 103 number और female का जो जाएगा वह 62 number उसी तर women of BC class यानि कि BC class में अलग से 3% कोटा केवल women के लिए दिया गया है इसका इस वार इसमें selection लेगा इस category से और इसका जो cutoff गया है cutoff जाएगा वह 60 number cutoff जाएगा अब आएए EWS जो इस वार EWS कोटा से भी selection लिया जाएगा और इसमें भी seat दिया गया है तो EWS यानि कि economically weaker section यह जो है इसमें आपका male का 102 number जाएगा और female का 61 number इसमें cutoff जाएगा अब आएए wards of freedom fighters के category में 62 number cutoff जाएगा जितना भी cutoff मैंने बताया है ध्यान रखिएगा कि यह cutoff है आपका 62 wards of freedom fighters और जितने भी category में cutoff बताया है वह out of 200 में cutoff मैंने आपको बताया है अब चलिए कि number कैसे आप लोग को जोड़ना है और यहां पर एक चीज और ध्यान दिजिए कि 2 shift में हुआ था तो 2 shift में हुआ था तो बहुत सारे लोग कर रहे कि normalization करेगा तो जिस तरह का normalization आप SSE और railway में देख रहे हैं उस तरह के हाँ पर normalization नहीं करेगा यह जो करेगा बहुत ही slightly difference रहेगा लेकिन जो दोनों को मिला करके होगा normalization वो 200 पर ही basically आपका depends रहेगा कि 200 marks में आपका कितना number आ रहा है चाहे आपका first shift में हो या फिर second shift में क्योंकि दोनों shift का जो question level था वो लगभग लगभग moderate था दोनों का moderate था तो ज्यादा अंतर नहीं आएगा जो भी cutoff बताया गया है इसी के अनुसार cutoff आएगा क्योंकि आपको previous year में मैंने बता दिया था कि previous year का cutoff बताया था उसमें भी दो shift में हुआ था तो उसका भी cutoff आप लोग ने देखा कि किस तरह से दिया गया है तो इस cutoff पे ज्यादा असर नहीं पड़ेगा shift अलग होने से यही cutoff हर एक shift का यहाँ पे मैंने combine बता दिया है और यही combine ही cutoff आपको बताता अब number कैसे मा लिजे कि किनी विद्यार्थी खा question में 60 number सही हुआ ठीक है और 40 question गलत हुआ उन्होंने total attempt किया था 100 question तो 60 को into 2 से multiply कर देंगे तो 60 को अगर 2 से करेंगे तो 120 number इनका marks आया और चुकि निगेटी 0.20 था तो 0.20 को इसमें से गुना कर देंगे 40 में से 0.20 और divide कर देंगे 100 ये point हटा देंगे तो यहां 5 और इसे काटेंगे तो 8 number आपका negative कटेगा तो 8 number किसमें से कटेगा तो जो 120 number आया तो इसमें से हम 108 number घटा देंगे तो 108 घटा देंगे तो वहाँ पे 2 और 1 यानि कि 112 number आपका आ रहा है अगर आपका इस तरह से हुआ तो इसका मतलब आपका हर एक कटेग्री में यानि अगर आप जेनरल कटेग्री में तो यहां मेल्स में आपका एकदम boundary line पे आगा है selection हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है क्योंकि मैं जितना भी cut-off बता है उसमें plus minus 1 कर लिजेगा जैसे यहां पे 112 है तो plus 1 करेंगे तो 113 भी जा सकता है minus 1 करेंगे तो 111 भी जा सकता है लेकिन ज़्यादा variation देखने को नहीं मिलेगा उमीद है कि इससे कम रहेगा इससे ज़्यादा नहीं जाएगा दोस्तो तो यह मैंने आपको बता दिया कि marks आप लोग कैसे निकालेंगा और cut-off कितना जाएगा तो दोस्तों यह वीडियो ज्यादा से ज्यादा share करें late cut-off बताने का कारण भी आई था कि बहुत सारे छातरों से मैंने पता कर रहा था कि उनका कितना marks जाएगा है और उनके अनुसार कितना जाना चाहिए क्या यह cut-off अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं तो आपना भी सुझाओ दे कि आपके हिसाब से cut-off कितना जाना चाहिए इस वीडियो को देखने के लिए आप लोका बहुत बहुत सुक्रिया आपका दिन मंगल मैं हो धन्यवाद